Hello friend, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में IUCN यानी International Union for Conservation of Nature, जिसे हिंदी में अंतर्राष्ट्रीय प्राकृतिक संरक्षण संघ कहते हैं, इसके बारे में जानेंगे। सो let us start. विश्व स्तर पर विभिन्न प्रकार के जानवरों, पक्षियों, पेड़ पौधों के संरक्षण पर नज़र रखने वाला ये एक सर्वोच्च संगठन है, जिसकी स्थापना 1948 में हुई थी और इसका मुख्यालय स्विट्ज़रलैंड में है। IUCN सभी जानवरों व पौधों की स्थिति के अनुसार उन्हें अपने लिस्ट में शामिल करता है। जैसे कोई जानवर या पौधा विलुप्त हो गया है या होने की स्थिति में है या उन पर कोई खतरा है या नहीं, उस हिसाब से अपनी लिस्ट में शामिल करता है। इस लिस्ट से जैविक विविधता की स्थिति को जानने में काफ़ी सहायता मिलती है। IUCN की इस मापन की लिस्ट को IUCN की Red List भी कहते हैं। इसे 1963 में गठित किया गया था और इस लिस्ट को 1969 से प्रकाशित किया जा रहा है। इस लिस्ट में कई डिवीज़न है। पहला Extinct, जिसे विलुप्त कहते हैं। जब किसी जीव या पौधे का अंतिम सदस्य खत्म हो जाता है और फिर विश्व में कहीं भी वो न पाया जाए, उसे विलुप्त मान लिया जाता है। अक्सर ऐसा इसलिए होता है कि वो जीव बदलते वातावरण में खुद को ढाल नहीं पाया या उसका प्राकृतिक वातावरण बदल जाता है और ऐसी स्थिति में वो पनप नहीं पाता और उनमें जीवित रहने की क्षमता नहीं रहती, वो जीव या पौधे विलुप्त हो जाते हैं। दूसरा है वन विलुप्त, जिसे Extinct in the Wild कहते हैं। वो जीव जंतु या पेड़ पौधे जो जंगलों से पूरी तरह से खत्म हो चुके हैं, बस चिड़ियाघरों या मूल निवास स्थान से अलग उन्हें किसी संरक्षित क्षेत्र में बसाया गया हो, सिर्फ वहीं पाए जाते हैं, उन्हें इस लिस्ट में शामिल किया जाता है। तीसरा है घोर संकटग्रस्त, Critically Endangered, इसे इंग्लिश में कहते हैं। ऐसे जीव जिन पर विलुप्त होने का खतरा बना हुआ है, जिनकी संख्या लगातार कम हो रही है, उन्हें इस लिस्ट में शामिल किया जाता है। चौथा है संकटग्रस्त, जिसे इंग्लिश में एंडेंजर्ड कहते हैं। इसमें वो जीव आते हैं जो जंगलों से खत्म होने वाले हैं, यदि उनका संरक्षण नहीं किया गया तो वो पूरी तरीके से खत्म हो जाएंगे।
पांचवा है असुरक्षित, जिसे इंग्लिश में Vulnerable कहते हैं। इसमें ऐसे जीव आते हैं जो वनों से खत्म होने वाले हैं या उनकी खत्म होने की संभावना है, उन्हें इस लिस्ट में शामिल करते हैं। छठवां है संकट निकट, जिसे इंग्लिश में Near Threatened कहते हैं। इसमें ऐसे जीव आते हैं जो भविष्य में खत्म हो सकते हैं, लेकिन आज खत्म नहीं हुए हैं, उन्हें इस लिस्ट में डालते हैं। सातवां है संकट मुक्त। इसमें ऐसे जीव या पौधे आते हैं जो खत्म होने के कगार पर नहीं हैं, जिन पे खत्म होने का कोई खतरा नहीं बना हुआ है, उन्हें इस लिस्ट में डालते हैं। और आठवां है आंकड़ों का अभाव, जिसे Data Deficient कहते हैं। इसमें ऐसे जीव आते हैं जिनका आंकड़ों की कमी की वजह से ये डिसाइड नहीं किया गया हो कि उसे किस लिस्ट में रखा जाना चाहिए। और नौवां है अनाकलित, जिसे Not Evaluated कहते हैं। इसमें ऐसे जीव आते हैं जिनका आकलन अभी नहीं किया गया हो, उन्हें इस लिस्ट में डालते हैं। तो ये थी IUCN से जुड़ी कुछ important information. Thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.